Hello everyone, welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे how to calculate the interest on drawing in different cases. अलग अलग केसेस आपको गिवन होंगे। देखिए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग वैसे तो मैंने आपको एक वीडियो में आपको कैलकुलेट करना बताया था, लेकिन थोड़ा सा रिकैप एक बार ले लेते, देख लेते कि भाई हमने अभी तक कितना किया है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, और उसी के साथ ही फिर आपके डिफरेंट डिफरेंट केस है जिसको कि मैं डिस्कस करूंगी और आपसे क्वेश्चन वहाँ से बन भी सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करती हूँ इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की, तो जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है तो सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राइंग की। फटाफट से मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। तो ड्राइंग का मतलब बेसिकली मतलब क्या है, जब जो ओनर है या पार्टनर है वो अपने पर्सनल यूज के लिए इन कैश या इन काइंड बिजनेस में से, फर्म में से विड्रॉ करता है, तो उसको बेसिकली हम ड्राइंग को बोलते हैं। ड्राइंग अगर उसने किया तो फिर उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा फर्म को, तो उसको हम बोलेंगे फिर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। इसी के साथ ही जो ड्राइंग है, जो पार्टनर है वो दो तरह से ड्राइंग कर सकता है। रेगुलर बेस पे मैंने आपको बताई थी ड्राइंग दो तरह से हो सकती है, रेगुलर और इरेगुलर। रेगुलर में क्या रहेगा, जो आपका अमाउंट है वह भी फिक्स रहेगा और जो इंटरवल है वह भी फिक्स रहेगा। वहीं पे अगर मैं बात करती हूँ इरेगुलर ड्राइंग की, तो यहाँ पे जो आपका अमाउंट रहेगा रेंडमली आपका अमाउंट रहेगा और आपका जो इंटरवल है वह भी आप रेंडमली, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें फिक्स अमाउंट है, हर महीने आपने एक हज़ार रुपये निकाल लिया, फिक्स आपका इंटरवल है हर महीने को, हर महीने की एक तारीख को आप निकाल रहे हो या फिर महीने के लास्ट में आप निकाल रहे हो, लेकिन आपका इंटरवल है वो फिक्स है। जैसे आपने थर्टी फर्स्ट जनवरी को ड्राइंग किया तो फिर आगे जाके आप अट्ठाईस फरवरी को करोगे, फिर थर्टी फर्स्ट मार्च को करोगे, फिर तीस अप्रैल को करोगे, तो एक फिक्स्ड है। लेकिन इरेगुलर में आपका फिक्स नहीं होगा। आपने आज एक जनवरी को ड्राइंग कर ली, फिर आगे जाके आपने पंद्रह फरवरी को कर ली, फिर आगे जाके आपने तीस जून को कर ली, तो वहाँ पर आपका फिक्स नहीं है। इसी तरह से अमाउंट भी फिक्स नहीं है। तो फिर हमने बात की थी रेगुलर ड्राइंग की, तो फिर मैंने आपको बताया था कि भी अगर आप जो ड्राइंग है रेगुलर करो या फिर इरेगुलर जो भी है, ठीक है। अगर रेगुलर ड्राइंग करोगे तो वहाँ पे मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने का फॉर्मूला क्या रहेगा, जो भी आपकी जो टोटल ड्राइंग होगी, जो भी टोटल ड्राइंग होगी मल्टीप्लाई बाय आपकी रेट गिवन रहेगी, और इसी के साथ ही आपको क्या करना है, जो एवरेज पीरियड है वो लेना है और उसको हम डिवाइड कर देंगे ट्वेल्व से, तो यहाँ से हमारे क्या निकल के आ जाएगा, जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो निकल के आ जाएगा। लेकिन जब हमने इरेगुलर ड्राइंग की बात की थी तो वहाँ पे हमने दो मेथड की बात की थी, एक था हमारा सिंपल मेथड और एक था हमारा प्रोडक्ट मेथड, जिसमें हम क्या करते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट करते हैं। अगर मैं बात करती हूँ सिंपल मेथड की, तो सिंपल मेथड में बेसिकली हम क्या करेंगे, हर एक ड्राइंग का सेपरेटली इंटरेस्ट है उसको हम निकालेंगे और इंटरेस्ट निकाल के अलग से हर एक ड्राइंग का फिर लास्ट में सभी को ऐड करके हम टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेंगे। वहीं पे जब हमने बात की थी प्रोडक्ट मेथड की, तो प्रोडक्ट के अंदर हमने क्या किया था, जो प्रोडक्ट है वह हमने निकाल लिया था। प्रोडक्ट हमने कैसे निकाला था, जो भी हमारा ड्राइंग का अमाउंट रहेगा उसकी हम मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, जो भी हमने ड्राइंग की है, जिस भी डेट को हमने ड्राइंग किया है उसके बाद जो भी हमारा टाइम बचेगा, ठीक है, तो उस टाइम पीरियड से हम क्या करेंगे, अमाउंट को मल्टीप्लाई करके तो सभी ड्राइंग का इसी तरह से हम क्या कर लेंगे, प्रोडक्ट निकाल लेंगे और प्रोडक्ट निकाल के और फाइनली फिर हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है उसको कैलकुलेट कर देंगे, जो कि होगा हमारा फॉर्मूला टोटल प्रोडक्ट और जो भी हमारी रेट है और वन बाई ट्वेल्व हमारा पीरियड हो जाएगा। तो इस तरह से बेसिकली हमने क्या किया था, हमने जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है उसको कैलकुलेट करना सीखा था, ठीक है। तो जैसे सिंपल मेथड की अगर मैं बात करती हूँ तो स-, अ, सिंपल मेथड मैंने आपको बता दिया, हर एक ड्राइंग का हम अलग से निकाल लेंगे। आज हम बात करेंगे कि भाई अगर हम करते हैं ड्राइंग, ठीक है, और ड्राइंग हम कैसे करेंगे, तो देखिए केसेस होंगे आपके, डिफरेंट डिफरेंट केसेस की बात करेंगे। मैं आपको जो डी के गोयल की बुक है ना उसमें से मैं आपको सारा ये करा रही हूँ, ठीक है, तो आप उसको कर सकते हैं। इंटरेस्ट ऑन मंथली ड्राइंग, अगर हम मंथली ड्राइंग करते हैं लेकिन हम क्या करते हैं, when a partner makes monthly drawing, अ, जो करेगा तो किस किस तरह से कर सकता है। मंथली ड्राइंग अगर करेगा पार्टनर तो वो किस किस तरह से कर सकता है। तो केस फर्स्ट है आपका, आप नोट डाउन कर सकते हो। केस फर्स्ट क्या होगा, when the drawings are made in the beginning of every month, when, तो केस फर्स्ट क्या आपका, when the drawings are made in the beginning of every month, ठीक है, हर एक महीने की फर्स्ट, देखिए इस तरह से केस आएंगे। एक जैसे एक तो ये आ गया आपका एवरी, हर महीने के बिगिनिंग में, फिर हो सकता है हर महीने के लास्ट में, हर महीने के बीच में, क्वार्टरली, तो किसी तरह से भी सभी केसेस को हम क्या करेंगे डिस्कस यहाँ पे हम करेंगे, ठीक है। तो बिगिनिंग की अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे, तो देखिए फर्स्ट केस हमारा क्या है, when the drawings are made in the beginning of every month. जो पार्टनर्स है उसने ड्राइंग कैसे की है, हर महीने के बिगिनिंग में, हर महीने के शुरू में। कैसे, जैसे हमारा यहाँ पे जो अकाउंटिंग पीरियड है वो हमारा फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक। तो अब उसने कैसे ड्राइंग की है, एक अप्रैल से लेकर मार्च तक है। अब उसने in the beginning of every month means उसने जो फर्स्ट ड्राइंग की है वो एक अप्रैल को की है, फिर सेकंड ड्राइंग करेगा एक मई को, फिर उससे नेक्स्ट ड्राइंग करेगा एक जून को, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा फिर ऐसे ही चलता जाएगा, फिर एक जुलाई को, फिर एक अगस्त को, इस तरह से फिर वो एक मार्च को लास्ट ड्राइंग करेगा। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, when the drawings are made in the beginning of every month, हर महीने के शुरू में अगर उसने ड्राइंग किया है, फर्स्ट केस होगा हमारा ये। तो इसमें क्या है, when the drawings are made on the first day of every month, first day of every month the amount of the drawing is multiplied by the number of the remaining months in that is the year. तो देखिए यहाँ पे मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूला बताऊंगी, ऐसे कंफ्यूज हो जाओगे। अगर आप इसको पूरा ऐसे निकालते हो कि भाई जो उसने ड्राइंग की है और हमने जैसे टोटल प्रोडक्ट में हमने क्या सीखा था कि भाई जो ड्राइंग उसने की है और उसके बाद हम देखते हैं कि भाई कितना टाइम बचा है और फिर उससे हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं। अगर मैं यहाँ पे निकालूं, यहाँ पे अगर मैं, यहाँ पे अगर मैं मंथ निकालूं भी कितने मंथ से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो मैं कैसे मंथ निकालूंगी। यहाँ पे फर्स्ट ड्राइंग उसने एक अप्रैल को की है, तो एक अप्रैल को ड्राइंग करने के बाद कितना टाइम बचा, ट्वेल्व महीने, अ, ट्वेल्व मंथ बचेंगे ना आपका पूरा। तो यहाँ पे जो भी अमाउंट होगा उसकी मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, ट्वेल्व से, फर्स्ट अप्रैल की जो हमने ड्राइंग की है। ज-, फिर नेक्स्ट ड्राइंग उसने फर्स्ट मई को की, तो अब जो फर्स्ट मई को जो उसने ड्राइंग किया अब उसकी मल्टीप्लाई हम कितने से करेंगे, एक मई के बाद कितना टाइम बचेगा, ठीक है, ग्यारह महीने। तो इस तरह से हमारा चलता चलेगा ये, ग्यारह महीने, दस महीने, नौ महीने, आठ महीने, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या करते हैं, अगर हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो हमारा कब एंड हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो उस केस में जो ड्राइंग होगी ना हमारी, जो हमने फर्स्ट अप्रैल को जो हमने ड्राइंग की है will be multiply by twelve. फिर अगर हमने फर्स्ट मई को ड्राइंग की है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन से, अगर हमने ड्राइंग फर्स्ट जून को की है तो उसको हम करेंगे टेन से एंड सो ऑन, और इस तरह से ये हमारा चलता रहेगा नाइन एट ये सब हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पे फिर हम बाद में क्या करेंगे, अगर प्रोडक्ट मेथड है हमारा तो फिर हमारा जो भी अमाउंट है, जैसे फर्स्ट अप्रैल को उसने एक हज़ार निकाला तो एक हज़ार से मल्टीप्लाई, सेकेंड मई को उसने दो हज़ार निकाल लिए तो दो हज़ार से मल्टीप्लाई, इसको उसने फिर से एक हज़ार निकाल लिया एक जून को, तो यहाँ पे एक हज़ार से मल्टीप्लाई करके, तो इस तरह से जो मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी अमाउंट यहाँ पे आएगा, तो इस तरह से हम पूरे बारह महीने की निकाल के और यहाँ पे फिर सभी को हम क्या कर लेते हैं ऐड, और ऐड करके हम क्या निकाल लेते हैं टोटल प्रोडक्ट, ठीक है, जो मैं लास्ट वीडियो में मैंने बिल्कुल आपको अच्छे से बताया था। तो ये हम करेंगे। तो यहाँ पे the product are total in the end and the interest for the one month is calculated on the total product. और फिर लास्ट में अगर हमने प्रोडक्ट मेथड लिया है तो हम क्या करेंगे, अब जो टोटल प्रोडक्ट हमने ले लिया जो भी अब हमारा, तो यहाँ पे हमारा अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हम कैसे निकालते हैं, जो भी हमारा टोटल प्रोडक्ट निकल के आएगा मल्टीप्लाई बाय जो भी हमारी रेट गिवन होगी, और उसको फिर हम मल्टीप्लाई करते हैं वन बाई ट्वेल्व से। तो इस तरह से बेसिकली हम क्या कर लेते हैं, जो हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है उसको निकाल लेते हैं। लेकिन अब यहाँ पे नोट करने वाली बात क्या है, if the drawing of the equal amounts are made on first day of each month. देखिए अगर हमारा जो यहाँ पे अमाउंट है ना, अगर हमारा अमाउंट अलग-अलग है तो हमें टोटल प्रोडक्ट मेथड ही यूज करना पड़ेगा, ठीक है, तो, तो हम इसको ऐसे ही करेंगे जो मैंने आपको बताया। लेकिन अब क्वेश्चन में चेंज क्या आया, अब ये बोलता है कि अगर हमारा अमाउंट है वो इक्वल है एवरी मंथ, अगर मैं यहाँ पे हर महीने क्या करती हूँ, अब हर महीने यहाँ पे मैं एक हज़ार निकालती हूँ, ठीक है, एक मई को भी एक हज़ार निकाल लिया, एक जून को भी, एंड सो ऑन, ऐसे ऐसे चलते चलते फिर मैंने लास्ट ड्राइंग कब की, लास्ट ड्राइंग मैंने की फ-, अ, एक मार्च को, लास्ट ड्राइंग मेरी कब होगी, ऐसे चलता रहेगा, और लास्ट ड्राइंग होगी मेरी मार्च को, और उस दिन भी मैंने क्या किया, एक हज़ार रुपये की ड्राइंग की। तो बेसिकली यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रही हूँ, if the drawing of the equal amount are made on the first day of each month, हर महीने के फर्स्ट डे पे हमने इक्वल अमाउंट की क्या की है, ड्राइंग की है, तो उस केस में आपको इतना लंबा चौड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे हम क्या करेंगे, अब वहाँ पे जो, अ, अ, यहाँ पे जो हम एवरेज पीरियड जो हम लेंगे, ठीक है, एवरेज पीरियड हम डायरेक्ट निकाल के और हमारा जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है उसको निकाल सकते हैं, ठीक है। जब हमारी बात होगी in the beginning of every month, तो वहाँ पे हम डायरेक्ट ही एवरेज पीरियड ले लेते हैं साढ़े छः, ठीक है, six and six and one and half हम मंथ हमारा क्या ले लेंगे, एवरेज पीरियड। ये हमने क्यों ले लिया मैं ये आपको बताऊंगी, ठीक है। जो हमने फॉर्मूला किया था एवरेज पीरियड निकालने का, हमने क्या फॉर्मूला, अ, किया था, एवरेज पीरियड हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, तो देखिए यही निकल के आएगा हमारा एवरेज पीरियड।
Time left after first drawing, time left after first drawing plus time left after last drawing और डिवाइडेड बाय टू। एवरेज पीरियड हम ऐसे निकालते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ड्राइंग हमने कब की है, एक अप्रैल को। तो एक अप्रैल को फर्स्ट ड्राइंग की, तो फर्स्ट ड्राइंग करने के बाद टाइम हमारे पास कितना बचा, बारह महीने। प्लस लास्ट ड्राइंग हमने कब की है, time left after, T L A का मतलब है, टी का मतलब टाइम, एल का मतलब लेफ्ट, ए का मतलब after, time left after last drawing. Last drawing हमने कब की है, एक मार्च को। तो एक मार्च के बाद हमारा जो लास्ट ड्राइंग करने के बाद हमारे पास कितना टाइम बचा, तीन, आ, एक महीना, ठीक है, क्योंकि मार्च मार्च का महीना बचा, डिवाइडेड बाय टू। तो ये मेरा कितना निकल के आया, थर्टीन बाई टू। और जब मैं इसको फर्दर सोल्व करूंगी तो ये आ जाएगा मेरा six and one and half, ठीक है, six one by two months. तो ये मेरा आ जाएगा एवरेज पीरियड। तो ये बेसिकली क्वेश्चन में क्या आपको बताना चाह रहा है कि भाई अगर आपका क्वेश्चन में क्या गिवन है, अगर आपका ये वर्ड गिवन है when the drawing are made in the beginning of the every month और इक्वल अमाउंट है, ठीक है, तो उस केस में आपको इतना लंबा चौड़ा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट आपको क्या करना है, जो मंथ है ना उसको कितना ले लेना है, साढ़े छः महीने आपको लेके चलने हैं। जो एवरेज पीरियड है वो डायरेक्ट आपको साढ़े छः महीने लेना है। तो इसमें डायरेक्ट कैसे होगा, जो हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है उसका फॉर्मूला क्या है, टोटल ड्राइंग जो भी रेट गिवन होगी रेट बाय हंड्रेड, और यहाँ पे हम क्या लेते हैं एवरेज पीरियड। ये फॉर्मूला होता है ना हमारे बेसिकली इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालने का। अगर अब मैं यही क्वेश्चन ले लेती हूँ सेम कि भाई एक पार्टनर है, उसने क्या किया, ये जो पार्टनर है इसने ड्राइंग जो की है in the beginning of every month with equal amount, हर महीने उसने इक्वल अमाउंट निकाल लिया। तो इसका मतलब उसने टोटल, अगर टोटल ड्राइंग की बात करती हूँ तो टोटल ड्राइंग उसने कितनी निकाल ली, बारह हजार निकाल ली ना, हर महीने वो एक हजार रुपये ड्राइंग के निकाल रहा है। तो यहाँ पे टोटल ड्राइंग कितनी आ जाएगी, हर महीने उसने क्या किया, एक हजार रुपये ड्राइंग के निकाल लिए, तो टोटल महीने हमारे कितने हुए ट्वेल्व, तो उसकी ड्राइंग कितने निकल के आ गई बारह हजार। तो टोटल ड्राइंग अब यहाँ पे कितनी आ जाएगी बारह हजार। ये मैं अज्यूम कर लेती हूँ कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना ये पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट है तो रेट आ जाएगा फाइव बाई हंड्रेड। अब यहाँ पे इतना लंबा ये सब या हमने जो टोटल प्रोडक्ट वाला मेथड किया था वो करने की जरूरत नहीं है अब इस केस में। अब आप डायरेक्ट यहाँ पे जो मंथ है six and one by two आप जो मंथ है इसको लोगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे बेसिकली आपका बताना चाह रहा है, अगर आपका ये गिवन है तो उस उस केस में जो हमारा एवरेज पीरियड रहेगा वो साढ़े छः महीने हो जाएगा। ये आपको भी याद रखना, ठीक है। वैसे भी समझ में आ गया होगा और आप ऐसे कैलकुलेट करके भी देख सकते हो साढ़े छः महीने आएगा। लेकिन इसके लिए कंडीशन क्या है, <clears throat> Average period should be used only, हम जो एवरेज पीरियड है साढ़े छः महीने कब लेंगे, सिर्फ हमारी कंडीशन क्या होनी चाहिए, all amounts of the drawing are equal, all amounts of the drawing are equal, equal होना चाहिए। और इसी के साथ ही the time gap between drawing is equal, और जो टाइम गैप है ना वो भी इक्वल होना चाहिए। अब यहाँ पे इक्वल है ना, बिल्कुल एक एक महीने का टाइम गैप है। और फिर ऊपर से ये भी होना चाहिए कि in the beginning of every month, और ये तो तभी ये टाइम गैप इक्वल होगा भी हर महीने के शुरू में। तो ये दो कंडीशन होनी चाहिए। अगर ये दो कंडीशन सेटिस्फाइड है तो तब हम डायरेक्ट एवरेज पीरियड ये लेके और टोटल ड्राइंग निकाल के और जो रेट हमारी गिवन होगी उससे हम क्या कर सकते हैं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ये है हमारा फर्स्ट केस, ठीक है। अब हम बात करेंगे सेकंड केस की। तो सेकंड केस देखिए क्या है, ये इसको ऐसे ही रहने दीजिए यहाँ पे। अब, अब उसने क्या किया था, इन द बिगिनिंग किया था ना, अब हम करते हैं एंड में, ठीक है। अगर वो ड्राइंग करता है हर महीने के एंड में, क्या है, when the drawings are made at the end of every month, at the end of every month, हर महीने के एंड में, लास्ट जो डे है महीने का, जो लास्ट डेट है महीने की, उस दिन वो क्या करता है, ड्राइंग करता है। और यहाँ पे भी हम क्या लेके चलेंगे, अब, अब हम इक्वल अमाउंट की बात करेंगे। अगर आपका इक्वल अमाउंट नहीं है तो फिर आपको कौन से मेथड पे जाना है, फिर आपको टोटल प्रोडक्ट मेथड पे जाना है, या फिर आपको जो सिंपल मेथड है उसके अकॉर्डिंग आपको हर महीने की जो ड्राइंग होगी उसका इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। या तो आप ऐसे कर सकते हो, हर महीने की ड्राइंग का इंटरेस्ट निकालिए, जिसको कि हम सिंपल मेथड बोलते हैं, और फिर सभी महीने का जो ड्राइंग का इंटरेस्ट जो है उनको ऐड करके आप टोटल इंटरेस्ट निकाल सकते हो। या फिर आप क्या कर सकते हो भी, आप प्रोडक्ट मेथड पे जाइए, ठीक है। लेकिन वो कब होगा, जब हमारा अमाउंट इक्वल नहीं है। लेकिन अगर हमारी दोनों कंडीशन है, अमाउंट भी इक्वल है और इसी के साथ ही जो टाइम इंटरवल है, जो गैप है वो भी हमारा, उनके बीच में जो गैप है वह इक्वल है, तो उस केस में आप डायरेक्ट कैसे जा सकते हो, जैसे इन द बिगिनिंग था तो आपने सीधा ही एवरेज पीरियड साढ़े छः महीने ले लिया। लेकिन अगर मैं बात करती हूँ at the end of every month, at the end का मतलब क्या, अब उसने ड्राइंग की है थर्टी फर्स्ट तीस अप्रैल को, नेक्स्ट ड्राइंग उसने की है थर्टी फर्स्ट मई को, नेक्स्ट ड्राइंग उसने की है तीस जून को। तो इस तरह से आगे आगे ऐसे चलता गया, हर महीने की लास्ट डेट को उसने ड्राइंग कर ली और लास्ट ड्राइंग वो कब करेगा, थर्टी फर्स्ट मार्च को, ठीक है। और यहाँ पे जो अमाउंट है वो भी आपका क्या है, इक्वल है। तो उस केस में हमारा जो टाइम यहाँ पे निकलेगा एट द एंड ऑफ, तो देखिए वो क्या निकलेगा। तो वैसे मैं आपको बता दूं साढ़े पाँच महीने हम लेते हैं, जो एवरेज पीरियड है वो साढ़े पाँच महीने लेते हैं। किस केस में, when the drawing are made at the end of every month है। वहाँ पे हमें कैलकुलेट करने की कोई भी जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट अपना जो आंसर है वो निकाल सकते हैं साढ़े पाँच महीने लेके। अब मैं आपको बताऊंगी साढ़े पाँच महीने हमने क्यों लिए, ये कैसे निकला, क्योंकि एवरेज पीरियड निकालने का फॉर्मूला है time left after first drawing plus time left after last drawing divided by two. अगर मैं ये सेकंड केस लूंगी तो सेकंड केस आप ले लीजिए, तो फर्स्ट ड्राइंग हमने कब की है, थर्टीएथ अप्रैल को, तीस अप्रैल को हमने फर्स्ट ड्राइंग की है।